Students, today we will do worksheet 4 of unit 3. Okay, so these are the storytelling sums. Storytelling sums are very very easy, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में हमें सब कुछ गिवन है। सी, सबसे पहले हम स्टेटमेंट को रीड करेंगे। रीड करके बेटे हमने स्टेटमेंट बनानी है, ठीक है। वर्ड लिखेंगे, वर्ड टू वर्ड हमने लिखना है। जो पहले तो आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन लिखा क्या है, क्या आपको दिया गया है और क्या आपसे पूछा गया है। मेरी बात ध्यान से सुनेंगे। आपको इस बात का ध्यान देना है कि आपको क्या दिया गया है और क्या आपसे पूछा है। दो चीजें हैं बेटा, ठीक है। सबसे पहले उस पर ध्यान देंगे कि आपको दिया क्या है। तो स्टेटमेंट को रीड करते हैं। A part, there are 850 toffees in a packet. ये चीज आपको दी गई है कि एक पैकेट में, इन अ पैकेट लिखा ना बेटा, अ मतलब कि एक पैकेट की बात हो रही है, तो एक पैकेट में 850 टॉफीज दी हुई हैं, ठीक है। तो यहीं से आपकी फर्स्ट लाइन बन जाएगी, number of toffees in a packet, ठीक है, number of toffees in a packet. अब नंबर ऑफ वर्ड हमने क्यों यूज किया है? थर्ड में मैंने आपको बताया था क्लास थर्ड में कि जो, जिसको हम काउंट कर सकते हैं उसको बेटा हम नंबर से डोनेट करेंगे, आई मीन नंबर से इसको डिनोट करेंगे, ठीक है। जैसे आ, कोई कॉपीज हैं, नंबर ऑफ पेजेस, ठीक है, या फिर नंबर ऑफ पेंसिल्स, जिसको आप काउंट कर सकते हो, 1 2 3 4 5 6, इस तरह से काउंटिंग कर सकते हो, उसको गिन सकते हो, उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं नंबर ऑफ, ठीक है। और जैसे अगर मैं बात करूं वाटर की, पानी, पानी को आप गिन सकते हो, यू कैन नॉट काउंट, तो उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं बेटा क्वांटिटी। जो लिक्विड है, लिक्विड चीज, उसके लिए हम क्वांटिटी वर्ड यूज करेंगे। अदरवाइज जिसको हम गिन सकते हैं जैसे कि टॉफीज, तो उसके लिए हम वर्ड यूज करेंगे नंबर, ठीक है। तो number of toffees in a packet कितना गिवन है आपको, this is 850, this is 850। Now you will read the next line, how many toffees are there in a 215 packets. एक चीज फर्स्ट लाइन में तो आपको गिवन है कि आपको क्या दिया गया है, सेकेंड लाइन में आपसे पूछा गया है how many toffees are there in 215 packets, यानी कि 215 पैकेट्स में कितनी टॉफीज होंगी, हाउ मेनी टॉफीज, टॉफीज पूछी जा रही हैं कितने पैकेट में, 215 पैकेट में। एक पैकेट का बता दिया आपको कि एक पैकेट में 850 टॉफीज हैं, आपको 215 पैकेट्स का निकालना है कि इतने पैकेट में कितनी टॉफीज होंगी। बेटे अगर हमें वन पैकेट का पता है कि एक पैकेट में इतनी टॉफीज होती हैं, तो इतने पैकेट्स में कितनी हो जाएंगी, मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास निकल आएगा नंबर ऑफ टॉफीज। बात समझ में आई? एक का पता है, ज्यादा के लिए निकालना है तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई।
तो यहाँ पे मैंने लिखा number of toffees in 215 packets. Okay, अब हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करने से पहले, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री लाइंस आपने लीव करनी है फॉर कैरी। वन टू थ्री। अब यहाँ से लिखना स्टार्ट करते हैं, एट फिफ्टी और ये two fifteen, multiply like this. Five zero जा जीरो, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का five, two carry, five into, five into eight this is forty and forty plus two this is forty two. Clear? Table याद होने चाहिए बेटे। वन जीरो जा जीरो, वन फाइव जा फाइव, वन एट जा एट। अगेन हम क्या करेंगे, क्रॉस लगा रहे हैं। क्रॉस पता ना बेटे क्यों लगाते हैं हम, ठीक है। अब हमने थर्ड वाले नंबर को मल्टीप्लाई करना है। टू जीरो जा जीरो, टू फाइव जा टेन, टेन का वन कैरी, टू एट जा sixteen, sixteen plus one seventeen. Clear? Now we will add vertically. Vertically का मतलब क्या होता है बेटे, इसको लंबाई में इस तरह से इसको ऐड करेंगे, लंबा लंबा इस तरह से ऐड करेंगे। तो जीरो तो यहाँ पे जीरो ही रहेगा, five plus zero five, five plus two this is seven, eight plus four this is twelve, twelve का टू वन कैरी चला जाएगा, seven plus one eight, one as it is. तो आपके पास ये निकल के आता है बेटा, इतनी टॉफीज हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ one eight two seven five zero. अगर हम इसको रीड करेंगे तो कैसे रीड करेंगे, यहाँ पे आपने कॉमा लगाना है और एक कॉमा यहाँ लगाना है, यानी कि one lakh eighty two thousand seven hundred and fifty. Okay, इस तरह से होगा बेटा question. Now see the B part. A can of oil contains fifteen litre of oil. एक केन है तेल का, ठीक है, ऑयल यानी कि तेल, जिसमें फिफ्टीन लीटर का तेल है। हाउ मच, बेटा एक चीज और फर्स्ट लाइन में आपको गिवन है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आपने पढ़ा कि a can of oil contains fifteen litre of oil, तो ये पढ़ते ही आपने लाइन लिख देनी है, स्टेटमेंट बना देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पहली लाइन लिख दी जो हमने फर्स्ट लाइन रीड की थी, quantity of oil in a cane, ठीक है। अब केन को, ये जो केन के अंदर जो ऑयल है बेटे, उसको हम काउंट तो नहीं कर सकते, वन ऑयल टू ऑयल, वो तो लिक्विड है, है ना, लिक्विड की फॉर्म में उसको तो आप काउंट ही नहीं कर सकते हो, इसीलिए यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है क्वांटिटी। तो quantity of oil in a cane equals to fifteen litre.
ठीक है, लीटर के लिए बेटे कैपिटल एल भी यूज कर सकते हो, अगर पूरा नहीं लिखना तो कैपिटल एल लिख लो या स्मॉल एल लिख लो। Now see the next line. एक लाइन में तो गिवन है आपको और दूसरी लाइन में आपसे पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है? How much oil is there in 240 such canes. कितना ऑयल है 240 सच केन्स में? एक केन में तो पता है 15 लीटर है, अगर इसी तरह के 240 केन और हो जाएं तो कितना ऑयल हो जाएगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो एक के बारे में आपको बता दिया कि एक केन में 15 है, तो 240 में कितना होगा, एक से ज्यादा में कितना होगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो पता चल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करनी है, मल्टीप्लीकेशन, और लाइन इस तरह से लिखेंगे, quantity of oil in 240 cane equal to क्या करेंगे, 240 को मल्टीप्लाई कर देंगे 15 के साथ। लाइन छोड़नी है 1 2 3, 3 लाइन छोड़ी, यहां पे लिखेंगे four, sorry two four zero, और ये वन फाइव फिफ्टीन, मल्टीप्लाई का साइन, पहले 5 को मल्टीप्लाई करेंगे फिर 1 को मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव जीरो जा जीरो, पूरे नंबर से मल्टीप्लाई करना है 5 को, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी का zero, two carry, five to जा टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे क्योंकि इसको हम ब्लॉक कर रहे हैं, बंद कर रहे हैं इस जगह को। अब टेंस प्लेस की मल्टीप्लीकेशन होगी, uh, this is 1, then 1 zero जा जीरो, वन फोर जा फोर, वन टू जा two. Okay, now we will add zero, zero plus zero zero, six plus two, sorry four plus two six, ठीक है, फोर प्लस टू सिक्स, थ्री, ये थ्री हो जाएगा बेटा, टू प्लस वन, तो आपके पास ये निकल के आया, you will write here 3600। ठीक है, तो इतना लीटर जो है आपके पास ऑयल आ जाएगा 240 केन में। तो आपने यहाँ पे लीटर जरूर लगाना है। क्लियर?